हैं आप सब? होप आप सब अच्छे होंगे। तो आज हम स्टार्ट करने वाले हैं class eight chapter three minerals and power resources के नोट्स। तो आइए चलिए स्टार्ट करते हैं। चैप्टर के अंदर हमारा फर्स्ट हेडिंग क्या है? मिनरल। बेसिकली चैप्टर ही हमारा मिनरल एंड पावर रिसोर्सेज पे है। मींस कि जो हमारे कंट्री के अंदर जो भी खनिज पाए जाते हैं देशों में, साथ ही साथ जो बिजली की रिसोर्सेज हैं, पावर की रिसोर्सेज हैं, मीन्स बिजली के जो संसाधन हैं, ठीक है, तो उसके बारे में बात करना है। तो सबसे पहले हमें जानना होगा कि खनिज क्या होता है, मिनरल बेसिकली होता क्या है। Minerals are naturally occurring substance have a definite chemical composition. देखिए मिनरल क्या है? मिनरल एक प्राकृतिक रूप से पाए जाने वाला पदार्थ है, ठीक है, नेचुरली नेचुरली अकरिंग सब्सटेंस है, जिसका कि खुद का निश्चित जो है वो केमिकल कंपोजिशन है, ठीक है, निश्चित रासायनिक संरचना है, ठीक है। मीन्स कि देखिए आप जैसे कोई भी सब्सटेंस देखते हो, कोई भी चीज़ देखते हो, उसका कुछ केमिकल होता है। जैसे वाटर देख लीजिए तो एच टू ओ होता है ना, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन मिल के बनता है, तो इसका भी तो दो केमिकल हो गया, तो इसके रिएक्शन से मिलके हमारा वाटर मिलता है, हमको एच टू ओ मिलता है। तो उसी तरीके से जो भी मिनरल होगा वो क्या होता है, वो नेचुरली बनता है। जैसे वाटर हमारा नेचुरली मिल मिलके बनता है, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन मिलके, ठीक उसी तरह मिनरल भी क्या होता है, अपने आप ही नेचुरली प्राकृतिक रूप से बनता है। और ये जो है हमारा ऐसा सब्सटेंस है, ऐसा पदार्थ है जो हमें प्राकृतिक अपनी प्रकृति में मिलता है। और उसका जो केमिकल कंपोजिशन होता है, केमिकल कंपोजिशन मीन्स कि जो भी जैसे एच टू ओ है उसमें हाइड्रोजन दो पावर का चाहिए तो उसके हिसाब से ना हुआ, तो उसी तरीके से मिनरल का भी जो केमिकल होता है वो क्या होता है, फिक्स्ड होता है, डिफिनिट होता है, ठीक है, निश्चित होता है कि इतना ही होगा। तो basically minerals are naturally occurring subject substances have a definite chemical composition. ये एक प्राकृतिक रूप से प्राकृतिक रूप में पाए जाने वाला एक पदार्थ है जिसका कि खुद का एक क्या होता है, निश्चित रासायनिक संरचना होती है, मीन्स केमिकल कंपोजिशन होता है। Minerals are form in different types of geological environment. Minerals क्या होता है कि वो ना हमारे जो जियोलॉजिकल इन्वायरमेंट है, मीन्स कि हमारा जो भूवैज्ञानिक वातावरण है, मीन्स हमारे जो पूरे धरती से रिलेटेड जितने भी हमारे एटमॉस्फेयर से रिलेटेड चीज़ें हैं वो उस इन्वायरमेंट पे डिपेंड करता है और इन्वायरमेंट की वजह से हर जगह का मिनरल अलग-अलग फॉर्म होता है, ठीक है। जैसे कि यहाँ लिखा है कि मिनरल्स आर फॉर्म, मिनरल बनता है in different types of geological environment, अलग अलग जियोलॉजिकल इन्वायरमेंट में अलग अलग टाइप्स का वो मिनरल्स बनता है। Under varying condition such as evaporation of water, extreme heat and pressure. जैसे कि वो क्या करता है, कुछ ऐसे भी कंडीशन को लेता है जहाँ पे ऐसी कंडीशन होती है जैसे इवोपरेशन ऑफ वाटर, जहाँ पानी सूख जाता है, इवोपरेट हो जाता है, या फिर एक्सट्रीम हीट एंड प्रेशर, वहाँ पे बहुत ज़्यादा हीट होती है, प्रेशर होती है, तो उसके हिसाब से है जो वहाँ का मिनरल जो है उसका केमिकल वो किस तरीके का होगा, किस कलर का होगा, वो सब चीज़ उस पर डिपेंड करता है, ठीक है। Minerals can be identified on the basis of their, minerals को हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं, पहचान सकते हैं किस पे, फिजिकल प्रॉपर्टी पे उनके, such as colour, density, hardness. हम उनकी जो है फिजिकल प्रॉपर्टी पे उनको जान सकते हैं, मीन्स की भौतिक जो गुण है उसका फिजिकल गुण, और साथ ही साथ उसकी जो कलर है, उसकी जो कठोरता है, हार्डनेस है, साथ साथ उसकी जो डेंसिटी है, ठीक है, तो उस पे हम जो है उस मिनरल को पहचान सकते हैं। सेकेंड, हम उसको कैसे जान सकते हैं, chemical property such as solubility, या फिर उसकी कौन सी ऐसी केमिकल प्रॉपर्टी है और वो सॉल्यूबल है कि नहीं है, मीन्स कि पानी में जाके घुलता है या नहीं है। जैसे आप देख लो बालुई मिट्टी जो होती है वो पानी में जाती है तो क्या वो घुल जाती है? नहीं, वो नीचे जाके रेत में बैठ जाती है। तो सबका केमिकल प्रॉपर्टी जो होता है वो अलग होता है। और जैसे अब आप देख लो जो मिट्टी आप खेती वगैरह में यूज़ करते हो, आप अगर अपने घर में थोड़ा सा वो वाला मिट्टी ले लो और पानी में डाल करके उसको डिज़ोल्व करने की कोशिश करो तो वो कहीं ना कहीं डिज़ोल्व हो जाता है। तो उस उसकी सॉल्युबिलिटी से भी हम उसको पहचानते हैं कि वो कितना सॉल्युबल है, ठीक है। तो दो तरीके से हम उसको जान सकते हैं, उसकी फिजिकल प्रॉपर्टी से, मतलब उसकी कलर, डेंसिटी और हार्डनेस से, या फिर उसकी सॉल्युबिलिटी से, ठीक है। देन आता है tropical region are very rich in mineral resources. हमारे जो भी ट्रॉपिकल रीजन्स हैं, ठीक है, वो सब क्या है, काफ़ी ज़्यादा रिच है, भरपूर है, किससे, मिनरल रिसोर्सेज से। हमारी जो भी खनिज के संसाधन है उन चीज़ों से वो एकदम भरपूर है। कहाँ पे, ट्रॉपिकल रीजन हमारा। Minerals are found in rocks and sea bed. Minerals हमें कहाँ मिलता है, या तो हमें पत्थरों में मिलेगा, ठीक है, या फिर हमें सी मीन समुद्र की सतह में, बेड पे नीचे उसके हमें मिलता है। Is this a mineral, ये पूछ रहा है कि क्या ये मिनरल है, solid, natural occurring, inorganic, fix chemical formula and specific atomic structure. Solid भी होता है वो, नेचुरल अकरिंग भी होता है वो, ठीक है, आपको वो नेचुरली मिलेगा, मिनरल कोई भी आप बना नहीं सकते, वो नेचुरली होता है। इनऑर्गेनिक हमको जैसे हमारे जितने भी इनऑर्गेनिक मिनरल्स होते हैं वो भी मिलते हैं। फिक्स केमिकल फार्मूला, जैसा कि पीछे मैंने बताया था कि वो डेफिनेट केमिकल कंपोजिशन होता है, तो उसका केमिकल फार्मूला भी जो होगा वो फिक्स्ड होगा। और अगर केमिकल फार्मूला फिक्स्ड है तो उसका स्पेसिफिक एटॉमिक स्ट्रक्चर भी होगा, ठीक है। All physical properties of a mineral are the result of the internal arrangement of atoms. जो भी फिजिकल प्रॉपर्टी होती है, मीन्स जो भी हमारे मिनरल्स की जो भी भौतिक गुण होते हैं वो सब क्या होता है, वो रिजल्ट होता है, ठीक है, परिणाम होता है किसका, इंटरनल अरेंजमेंट। जो भी एटम्स होते हैं मिनरल्स के अंदर, जो भी एटम होते हैं तो उनके जो इंटरनल अरेंजमेंट होती है ना, उसका ये रिजल्ट होता है क्या, फिजिकल प्रॉपर्टी हमारे मिनरल की, ठीक है, कि क्या फिजिकल प्रॉपर्टी रहेगी उसके एटम के अरेंजमेंट के हिसाब से उस मिनरल की फिजिकल प्रॉपर्टी रहती है। The types of minerals, next topic is our, हम अब कितने तरह के मिनरल होते हैं इस बारे में बात करेंगे। On the basis of composition minerals are classified into, देखिए मिनरल्स को क्या किया गया है कंपोजिशंस पे, और minerals are classified into on the basis of composition पे सबसे पहले उसने डिफाइन कर दिया है मेटेलिक मिनरल को, उसकी संरचना पे जो है उसको डिफाइन किया गया है मेटेलिक मिनरल पे। और contain metals in raw form, यहाँ पे क्या होता है, ये रॉ फॉर्म में, कच्चे फॉर्म में जो है हमारा मिनरल जो है वो मेटल, मेटेलिक मेटेलिक मिनरल के अंदर मेटल जो है वो कच्चे फॉर्म में हमको मिलता है। आर टू टाइप, और वो जो कच्चे फॉर्म में हमें मेटल मिलता है वो भी दो तरह का होता है। फर्स्ट ऑफ ऑल क्या होता है हमारा फेरस, क्या होता है हमारा फेरस, ठीक है, कंटेन आयरन, ये क्या करता है, आयरन कंटेन करता है, मीन्स लोहा, इसको हम लौह भी कहते हैं, क्या कहते हैं हम इसको, लौह भी कहते हैं, ठीक है। और उसके बाद most of the iron and steel industries and heavy industry depend on these mineral. जो कई सारी आयरन और स्टील की इंडस्ट्रीज़ हैं, उद्योग वगैरह हैं, ठीक है, जो फैक्ट्रीज वगैरह हैं, वो सब क्या है, ज़्यादातर हैवी इंडस्ट्री जो है हमारी स्टील इंडस्ट्री, आयरन इंडस्ट्री या फिर कोई हैवी इंडस्ट्री जो है वो सब किस पे डिपेंड होती हैं, हमारे फेरस मिनरल के ऊपर, ठीक है, जो, जो आयरन कंटेन करता है। देन मेटेलिक मिनरल के अंदर एक और आता है, उसका नाम है हमारा non ferrous mineral. Non ferrous means अलौह, वो वाला अलौह, वो वाला लौ था, ये वाला क्या है, अलौह, इसको कहते हैं नॉन फेरस को। Do not contain iron but may contain some other metal. ये क्या करता है, इसके अंदर आयरन नहीं होता, जैसे उसमें लोहा होता है, आयरन होता है, इसके अंदर आयरन नहीं होता है, बट ये कुछ और अदर मेटल्स को कंटेन करता है, जैसे गोल्ड, सिल्वर, कॉपर और लीड।
ठीक है, जैसे सोना, चांदी और कॉपर, लीड, ये सब वो कंटेन करता है। Metals are hard substance, metal क्या है, काफ़ी हार्ड सब्सटेंस है, ठीक है, that conduct heat and electricity. इससे क्या होता है, ये हीट और इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट कर लेता है, बना लेता है। एंड हैव अ लस्टर और शाइन, और साथ साथ ये क्या है, काफ़ी ज़्यादा शाइन करता है, ठीक है। For example iron and iron ore and bauxite. Iron ore और बक्साइट जो है हमारा क्या है, ये काफ़ी ज़्यादा शाइन करता है और इससे हमारी हीट और इलेक्ट्रिसिटी बनती है, ठीक है। कठोर पदार्थ होता है और ये जो लस्टर और शाइन मीन्स इसके अंदर चमक होती है, ठीक है। देन आता है नॉन मेटेलिक मिनरल्स। अब ये था हमारा फेरस के अंदर मेटेलिक मेटेलिक मिनरल की बात हो गई। मेटल के मेटेलिक मिनरल मीन्स धातु जो है हमारा धात्विक, मेटेलिक मिनरल को हम धात्विक रिसोर्स भी कहते हैं, ठीक है। तो मेटेलिक मिनरल जो है हमारा धात्विक खनिज हो गया। अब दूसरा था हमारा नॉन मेटेलिक मिनरल। क्या था हमारा नॉन मेटेलिक मिनरल? जैसे मेटेलिक मिनरल के अंदर दो पार्ट में डिवाइड था, फेरस में और नॉन फेरस में, ठीक है। लेकिन नॉन मेटेलिक मिनरल के अंदर कोई अंदर नहीं आता है, ये सिर्फ नॉन मेटेलिक मिनरल है। डू नॉट कंटेन मेटल, इसके अंदर मेटल ही नहीं होता है, ठीक है, इसके अंदर किसी तरह का कंटेन नहीं होता है metal. Example are limestone, mica, gypsum, coal and petroleum. जैसे कि इसका एग्जाम्पल हो गया हमारा लाइमस्टोन, चूना पत्थर जिसको हम नाम से जानते हैं, साथ ही साथ हमारा मिक्का, जिप्सम्स और कोल, पेट्रोलियम, ये सब हमारा क्या है, नॉन मेटलिक मिनरल है। इसके अंदर किसी तरह का मेटल नहीं पाया जाता, ठीक है। Minerals are mostly found in the form of ore. ज़्यादातर जो हमारा मिनरल्स होता है वो किस फॉर्म में पाया जाता है, ओर के फॉर्म्स में, ठीक है। And need to be extracted, और इसलिए इसकी ज़रूरत, वहाँ ये ज़रूरत होता है कि उसको निकाला जाए, एक्सट्रैक्ट किया जाए and purified before being use. Use करने के पहले उसको प्यूरिफाइड किया जाए, ठीक है, क्योंकि वो ओर फॉर्म में होता है इसलिए उसको निकाला जाता है। निकालने के बाद उसको क्या किया जाता है, उसको प्योरीफाई करके देन उसको यूज़ किया जाता है। There are three methods to extract mineral. अब एक्सट्रैक्शन करना मीन्स उसको निकालना। अब उसको निकालने के लिए तीन तरह के मेथड्स दिए गए हैं। पहला होता है हमारा माइनिंग। फर्स्ट ऑफ ऑल क्या होता है हमारा mining. Is the process of taking out mineral. इसका प्रोसेस होता है कि मिनरल्स को बाहर निकाले फ्रॉम रॉक्स, पत्थरों से मिनरल्स को बाहर निकालना। And that are buried under the earth surface include two methods. इस ये जो वो मिनरल्स जो वो निकालता है पत्थरों में से, वो क्या होते हैं, बरीड होते हैं, ठीक है, दफन होते हैं। किसके नीचे, हमारी अर्थ की सरफेस के अंदर जो है वो दफन होते हैं। और ये इसको निकालने का दो मेथड माइनिंग के अंदर यूज़ किया जाता है। पहला मेथड होता है हमारा ओपन कास्ट माइनिंग, ठीक है, पहला होता है हमारा ओपन कास्ट माइनिंग और सेकंड आई थिंक होता है शाफ्ट माइनिंग, वो हम लोग आगे पढ़ेंगे। पहले देखते हैं कि ओपन कास्ट माइनिंग होता क्या है। Minerals are taken out from the shallow depth. जो हमारा मिनरल होता है उसको निकाला जाता है कहाँ से, स्वॉलो डेप्थ से, मीन्स कि जहाँ पे, अ, उथली गहराई पर हमारा दिया होता है, अ, मिनरल्स वगैरह प्रेजेंट होता है, वहाँ से निकाला जाता है। By removing a surface layer, जो सरफेस की परत को हटा हटा करके तब निकाला जाता है ओपन कास्ट माइनिंग, ठीक है, क्योंकि ये जो होता है उ-, उथली, उथली गहराई में होता है, ठीक है, तो इसलिए क्या होता है यहाँ पे लेयर बाय लेयर हटा के देन उसके बाद वहाँ पे हमारे मिनरल्स को बाहर निकाला जाता है। जैसा कि मैंने आपको बताया। सेकंड होता है शाफ्ट माइनिंग। शाफ्ट माइनिंग क्या होता है, डीप बोर कॉल्ड शाफ्ट, वहाँ पे गड्ढा किया जाता है। बोरिंग आपने सुना होगा, अगर किसी के घर पे कुआँ होगा तो बोरिंग अगर हुआ होगा तो आपने देखा होगा, खोद के गही-, गहरा करके एकदम पोल टाइप का उसको ऐसे खोदा जाता है, देन उसके बाद उसमें डीप बोरो करके शाफ्ट किया जाता है, इसको हम शाफ्ट कहते हैं। Are made to reach mineral deposit that are deep under the soil layer. जो हमारी सॉइल लेयर के काफ़ी डीप में, काफ़ी नीचे हिस्से में जो मिनरल हमारी डिपॉजिट है, इकट्ठा है, उसको निकालने के लिए, उस तक पहुँचने के लिए क्या किया जाता है, एक गड्ढा किया जाता है, डीप बोर्स किया जाता है, ऐसे पोल टाइप का। देन उसके बाद हमारे जो डीप में सॉइल्स होते हैं, जो सॉइल्स का नीचे का परत होता है, लेयर होता है, वहाँ से हमारे सारे मिनरल्स को निकाला जाता है, ठीक है, उसको शाफ्ट माइनिंग कहते हैं। दैट मीन कि हमारा दो तरीके का हो गया एक्सट्रैक्शन, माइनिंग, माइनिंग दो तरह का हो गया, open cast mining and shaft mining. Open cast mining में क्या होता है, लेयर बाय लेयर सरफेस की लेयर को हटा करके किया जाता है, ठीक है, वहाँ पे डीप बोरो नहीं किया जाता, वहाँ पे क्या किया जाता है, लेयर हटा के निकाला जाता है, ठीक है। लेकिन शाफ्ट माइनिंग में क्या जी-, क्या किया जाता है, डीप बोरो किया जाता है, गड्ढा किया जाता है, ताकि नीचे की लेयर हटा करके जो मिनरल डिपॉजिट है वहाँ से निकाला जाए। तो दूसरा हमारा एक्सट्रैक्शन करने का, मिनरल को एक्सट्रैक्ट करना मीन्स निकालने का तरीका होता है ड्रिलिंग। क्या होता है, ड्रिलिंग।
ड्रिलिंग के नाम से जैसा कि आप सुन ही रहे होगे कि जैसे ड्रिल कर, ड्रिलिंग मशीन आपने देखी होगी कैसे गड्ढा किया जाता है। तो इज़ वेयर डीप वेल, ये कहाँ पे होता है? जहाँ पे डीप वेल्स होते हैं। Are bore to take the minerals out, जहाँ पे उनको कुआँ बना करके डाला जाता है ताकि वो क्या कर सके, ड्रिल करके ड्रिल की मशीन से ड्रिल करके उसके बाद वहाँ पे वेल बनाया जाता है, कुआँ टाइप का बनाया जाता है, फिर उसको बोर किया जाता है ताकि वो मिनरल्स को बाहर निकाल सके। देन आता है थर्ड हमारा जो मेथड होता है वो होता है quarrying. Is where mineral that lie near the surface are simply dug out. ये वहाँ होता है जहाँ पे मिनरल्स होते हैं और ये सरफेस के पास में होते हैं, इसलिए उनको सिंपली डग आउट कर दिया जाता है। मीन्स कि हमारी खोद कर सिंपली निकाल लिया जाता है। ये जो है हमारी सरफेस पे ही आसपास होते हैं, तो इसके लिए बहुत ज़्यादा गड्ढा करना, डीप बोरो करने की ज़रूरत नहीं होती, उसको नॉर्मली खोद करके निकाल लिया जाता है। Mineral based industries are the backbone of industrial development of nation. जो भी इंडस्ट्रीज़, जो भी उद्योग हैं हमारे, फैक्ट्रीज़ हैं मिनरल्स की, जो मिनरल पे बेस्ड है, वो क्या है, बैकबोन है। ठीक है, जैसे आपकी बॉडी में आपका बैकबोन क्या है, आपको सीधा रखने के लिए, चलाने के लिए, सब चीज़ के लिए क्या इंपॉर्टेंट है, बैकबोन है। ठीक है, तो उसी तरीके से मिनरल बेस्ड इंडस्ट्री जो है वो बैकबोन है किसकी, हमारे industrial development of nation. Means जो भी हमारी उद्योग हैं, जो हमारी नेशन की, कंट्री की जो इतनी भी उद्योग हैं, उनका डेवलपमेंट जो है हमारे नेशन में, उसके लिए जो मिनरल बेस्ड इंडस्ट्रीज़ है वो क्या है, बैकबोन कहलाती है। ठीक है, then our next topic is distribution of mineral. Minerals का कैसे डिस्ट्रीब्यूशन हुआ है इसके बारे में हम इसमें देखेंगे। तो पहला क्या है, minerals are found in igneous, metamorphic and sedimentary rock. Minerals कहाँ पाए जाते हैं? हमारे इग्नियस रॉक्स में, कुछ मेटामॉर्फिक रॉक्स में और कुछ हमारे सेडिमेंट्री रॉक्स में। मीन्स कि इग्नियस रॉक को हम अग्निमय पत्थर भी कहते हैं, देन मेटामॉर्फिक रॉक को हम रूपांतरित चट्टान भी कहते हैं, एंड देन सेडिमेंट्री रॉक को हम अवसादी चट्टानें भी कहते हैं। ठीक है, तो ये तीनों चट्टानें हैं, अग्निमय चट्टान, रूपांतरित चट्टान और अवसादी चट्टानें। ये तीनों चट्टानों में हमारी मिनरल्स मिलती है, हम उसको वहाँ पे फाउंड करते हैं, खोजते हैं। Rocks appear different in colour due to the mineral present in them. जो हमारी पत्थरें होती हैं वो अलग-अलग कलर में बनती हैं, अपीयर होती हैं, क्योंकि उसके अंदर जो मिनरल प्रेजेंट है उसके कारण। क्योंकि जैसा कि अभी हमने पीछे आपको बताया कि मिनरल्स का जो होता है वो डिफिनेट, अपना खुद का केमिकल कंपोजिशन होता है, ठीक है, और उसका जो एटम भी होता है एटॉमिक स्ट्रक्चर जो होता है वो भी फिक्स्ड होता है। तो इस वजह से क्या होता है कि वो अगर केमिकल कंपोजिशन है उसके अंदर फिक्स एटम है तो ऑब्वियस सी बात है कि मिनरल का खुद का अपना कलर होगा, अपना डेंसिटी होगा। तो अगर वो किसी रॉक में पाया जा रहा है तो ऑब्वियस सी बात है कि वो रॉक का जो भी कलर होगा वो भी डिफरेंट ही होगा, ठीक है। Metallic mineral are mostly found in igneous and metamorphic rocks like copper, nickel, platinum, chromites and iron. जो भी मेटेलिक मिनरल्स होते हैं हमारे, ठीक है, धातु, धात्विक जो खनिजें होती हैं वो ज़्यादातर हमें किस में मिलती हैं, इग्नस रॉक में एंड मेटामॉर्फिक रॉक में। जैसे हमें उसमें क्या मिलती है, कौन से मेटेलिक मिनरल मिलते हैं, कॉपर मिलता है, निकल मिलता है, प्लैटिनम, क्रोमाइट्स एंड आयरन हमें उसमें मिलता है। An Ayers Rock in Western Australia is known to change a color every day and in every season depending on the light falling on it. जो हमारी वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया के अंदर एयर्स रॉक है, ठीक है, ए, उसको हम किस नाम से जानते हैं, टू चेंज कलर। हम उसको कैसे जानते हैं, क्योंकि उसका जो कलर होता है वो हर दिन बदलता है और हर सीज़न में बदलता है, जो कि डिपेंड होता है कि उस पर किस तरह का लाइट गिर रहा है, ठीक है, light falling on it. In sedimentary rock non metallic mineral, sedimentary rock के अंदर मीन्स हमारी अवसादी चट्टानें जो हैं हमारी, उसके अंदर क्या होता है, non metallic minerals like limestone, phosphate and metallic minerals like magnum, manganese can be found. Means कि सेडिमेंट्री रॉक के अंदर हमारे नॉन मेटेलिक मिनरल मिलते हैं, जैसे कि चूना पत्थर, लाइमस्टोन, फॉस्फेट्स, और मेटेलिक मिनरल में क्या क्या मिलता है, मैग्नीज जो है हमारा उसके अंदर सेडिमेंट्री रॉक के अंदर पाया जाता है। Coals and petroleum are also found in sedimentary rock. Sedimentary rock के अंदर ही आपको कोल और कोयला और पेट्रोल भी मिलता है। Asia producer more than 50% of the world tin. Tin का जो है वो एशिया जो है 50% जो है 50% से ज़्यादा जो है वो एशिया हमारे वर्ल्ड के अंदर टीन प्रोड्यूस करता है। Among the world leading producer of tin, हमारे वर्ल्ड के अंदर जो है वो, अ, टीन का सबसे लीडिंग प्रोड्यूसर जो है वो कौन है, चाइना, मलेशिया, इंडोनेशिया, जो कि followed by Brazil and Bolivia which are the largest producer of tin, जो कि वो भी अब क्या है, लार्जेस्ट प्रोड्यूसर हैं टीन के। लार्ज डिपॉजिट ऑफ आयरन, जो सबसे ज़्यादा मीन्स बहुत क्वांटिटी में जो डिपॉजिट है जहाँ पे iron, iron ore are also found in India and China. वो कहाँ पे हमें मिलता है, जहाँ पे सबसे ज़्यादा मात्रा में आयरन ओर डिपॉजिट है, इंडिया और चाइना के अंदर। Brazil produces high grade, ब्राज़ील जो है वो high grade iron ore produce करता है and its largest producer in the world. और ये जो है हमारे वर्ल्ड के अंदर लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है आयरन ओर के, ठीक है, Brazil. India is the leading, India क्या है हमारा लीडिंग प्रोड्यूसर है मिक्का का इन द वर्ल्ड. वर्ल्ड के अंदर सबसे ज़्यादा जो मिक्का है वो हमारी इंडिया प्रोड्यूस करती है। India is also one of the leading producer and exporter of salt. India जो है हमारी मिक्का तो सबसे ज़्यादा पूरे वर्ल्ड में प्रोड्यूस करती है, साथ ही साथ जो है हमारा इंडिया के अंदर one of the leading producer जो हमारी है और एक्सपोर्टर ऑफ सॉल्ट, सॉल्ट को सबसे ज़्यादा प्रोड्यूस भी करती है और एक्सपोर्ट भी करती है। Deccan and Chota Nagpur plateau in India. India के अंदर डेक्कन एंड छोटा नागपुर प्लेटू जो है, चट्टानें जो हैं हमारी, वो क्या है, प्रोवाइड करती हैं एक भरपूर लेवल ऑफ मिनरल का डिस्ट्रीब्यूशन, ठीक है, rich level of mineral distribution को हमारा डेक्कन और छोटा नागपुर प्लेटू जो है वो इंडिया के अंदर प्रोवाइड कर। आयरन एंड बॉक्साइट, आयरन और bauxite can be found in Jharkhand, वो हमें झारखंड में मिलता है, उड़ीसा में और छत्तीसगढ़ में हम उसको वहाँ पे खोज, हमने वहाँ पे पाया जाता है। Jharkhand, Bihar, Andhra Pradesh are major mica producing state. जो हमारा झारखंड है, बिहार और आंध्र प्रदेश, ये सब क्या है, मेजर मिक्का, जो मिक्का हमारा स्टेट प्रोड्यूस करता है सबसे ज़्यादा, वो कौन कौन सा स्टेट है, झारखंड, बिहार, आंध्र प्रदेश, ठीक है। Gold deposit can be found in Kolar mine. जो हमारा गोल्ड का डिपॉजिट है जमा जहाँ पे है, वो हमें कहाँ फाउंड होता है, कहाँ खोजने को मिलता है, वो कोलर माइंस में कर्नाटका के अंदर, which are one of the deepest mines in the world. जो सबसे बड़ा और एक नंबर का, मतलब जो फर्स्ट नंबर पे है वो सबसे बड़ा डीपेस्ट माइन है, खदान है वर्ल्ड के अंदर। यूरोप क्या है, यूरोप हमारा लीडिंग प्रोड्यूसर है आयरन ओर का वर्ल्ड के अंदर। Chile and Peru are leading producer of copper. Chile और पीरू क्या है, सबसे बड़े जो हैं वो लीडिंग प्रोड्यूसर हैं कॉपर के। South America that are deposit of gold. South America के अंदर क्या है, वहाँ पे गोल्ड का अच्छा खासा डिपॉजिट्स है, साथ ही साथ सिल्वर का, जिंक का, क्रोमियम का, मैग्नीज का और बॉक्साइट का, mica, platinum, alabaster and diamond का, ठीक है, साउथ अमेरिका के अंदर।
World largest producer, world largest producer of diamond, gold and platinum is Africa. जो हमारे वर्ल्ड के अंदर सबसे ज़्यादा लार्जेस्ट प्रोड्यूसर जो हैं वो डायमंड और गोल्ड और प्लेटिनम के अफ्रीका में है, ठीक है। अफ्रीका हमारा सबसे ज़्यादा लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है, कहलाता है वर्ल्ड के अंदर। South Africa, Zimbabwe and Zaire produce a major part of gold, gold in the world. जो साउथ अफ्रीका और जिम्बाब्वे और जायर, ये तीनों जो हैं वो प्रोड्यूस करते हैं मेजर पार्ट हमारे गोल्ड का इन द वर्ल्ड, पूरे वर्ल्ड में, ठीक है। Australia is the leading producer, Australia जो है वो लीडिंग प्रोड्यूसर है gold, diamond, iron ore, tin, nickel and in the largest producer of bauxite. ये लीडिंग प्रोड्यूसर है गोल्ड, डायमंड, आयरन ओर का, टीन का, निकल का and largest producer of bauxite का। Switzerland has no mineral deposit in it. Switzerland के अंदर किसी तरह का कोई मिनरल का डिपॉजिट खुद का नहीं है, ठीक है। तो ये हो गया कुछ मिनरल्स के बारे में कि कहाँ पे क्या, किस तरीके से कहाँ पे सबसे ज़्यादा क्या पाया जाता है। देन उसके बाद हमारा नेक्स्ट टॉपिक है कि यूजेस ऑफ मिनरल, मिनरल्स का क्या यूज़ है, ठीक है। Silicon is obtain from quartz and is used in computer industry. Silicon जो है वो हमें कहाँ से मिलता है? क्वार्ट्ज से मिलता है। और जो हमारा एक प्रकार का चमकीला पत्थर होता है, ये क्वार्ट्ज जो है हमारा वो एक तरह का चमकीला पत्थर है, ठीक है। हमको उसी से सिलिकॉन मिलता है जो कि कंप्यूटर इंडस्ट्री वगैरह में काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया जाता है। Aluminium, aluminium is obtain from its ore bauxite and is use to, uh, in manufacture of automobiles. हमारा जो एल्युमिनियम है वो हमें ओर बॉक्साइट से मिलता है और इसको यूज़ किया जाता है ऑटोमोबाइल्स को बनाने में, बॉटलिंग एंड कैनिंग इंडस्ट्री, ठीक है। जो बॉटल और कैन की इंडस्ट्री हो, इंडस्ट्री वगैरह होती है वहाँ पे यूज़ होता है ये। एंड इवन इन कुकवेयर, और जो हमारे रसोई घर के जो बर्तन होते हैं कुकवेयर, उसमें भी आप देखोगे एल्युमिनियम के बर्तन वगैरह देखोगे, साथ ही साथ एल्युमिनियम के फॉइल्स वगैरह आप देखोगे, तो ये सब जगह पे जो है हमारा एल्युमिनियम यूज़ किया जाता है और ये हमें और बॉक्साइट से मिलता है। एल्युमिनियम ऑक्साइड्स और एल्युमिनियम हाइड्रोक्साइड, एल्युमिनियम ऑक्साइड और aluminium hydroxide is use safely, उसको सेफली यूज़ किया जाता है कॉस्मेटिक्स में, मेडिसिन में, इवन दो मेडिकल डिवाइसेस में भी, ठीक है।
ग्रेनाइट। ग्रेनाइट वगैरह आप देखे होगे आपके किचन वगैरह में या फिर आपके घरों में जो पत्थर लगता है, ठीक है, उस टाइल्स अलग होते हैं और ग्रेनाइट अलग होता है। तो ये ग्रेनाइट के बारे में बात कर रहा है। तो granite is one of the hardest hardest rock, ये सबसे ज़्यादा कठोर पत्थर होता है। फाउंड नेचर, जो हमें प्रकृति प्राक, अपने प्रकृति में मिलता है। And is use to building, इसको यूज़ किया जाता है बिल्डिंग करने के लिए, स्टोन बनाने के लिए। It is made up of three mineral, ये तीन मिनरल्स क्वार्ट्ज से मिलके बना होता है, क्वार्ट्ज से, फ्लेडस्पार और मिक्का से मिलके बना होता है, ठीक है। क्या ग्रेनाइट जो है हमारा क्वार्ट्ज, फ्लेडस्पार और मिक्का से मिलके बना होता है। ये काफ़ी हार्ड रॉक होता है, ठीक है। इसके अंदर तीन तरह के मिनरल मिक्स किए जाते हैं। फिर आता है gypsum. Gypsum is used in making plaster of Paris. Gypsum का यूज़ हम प्लास्टर ऑफ पेरिस आपने देखा होगा किसी प्रोजेक्ट को बनाने के लिए आपने कभी प्लास्टर ऑफ पेरिस को देखा होगा कि आप उसको ऐसे आटे की तरह सानो, फिर उसको जिस चीज़ में जिस तरीके से ढालना चाहो आप उसको ढाल सकते हो। तो बस वही जो प्लास्टर ऑफ पेरिस होता है गिम्सम का उसी को यूज़ किया जाता है उसके अंदर प्लास्टर ऑफ पेरिस बनाने के लिए। Which is use as a cast on broken arm और लेग। इवन दो देखोगे आप अगर किसी के हाथ में मैंने फ्रैक्चर वगैरह हुआ रहता है तो वहाँ पे भी जो है प्लास्टर बांधा जाता है, आपने सुना होगा। तो वो प्लास्टर पे भी क्या होता है कि प्लास्टर ऑफ पेरिस का यूज़ किया जाता है। Next is graphite. Graphite is used in making lead for pencil. जो पेंसिल की नोक होती है, लीड होती है हमारी, उसको बनाने के लिए ग्रेफाइट का यूज़ किया जाता है। And talc is use to made a crayon and paint. और जो हमारा टाल्क पाया जाता है उसको क्रेयॉन और पेंट बनाने के लिए यूज़ किया जाता है। देन आता है sulphur. Sulphur is used in making a matches, explosives, sulphuric acids और फर्टिलाइजर्स, केमिकल एंड डाई। आप देखे होंगे कि जो माचिस होती है और हमारी जो एक्सप्लोजिव्स होते हैं, सल्फ्यूरिक एसिड्स होते हैं, फर्टिलाइज़र होता है, केमिकल्स वगैरह और डाइज वगैरह जो बनते हैं, वो सब बनाने के लिए हमारे सल्फ़र को यूज़ किया जाता है। देन आता है मिक्का। मिक्का का यूज़ इलेक्ट्रिकल अप्लाइंसेस को बनाने के लिए किया जाता है। एंड ग्लास मेकिंग इंडस्ट्री, जो ग्लासेस बनाते हैं वहाँ पे उन इंडस्ट्रीज़ में हमारे मिक्का का यूज़ होता है। Copper is obtain from metallic mineral called chalcopyrite. जो हमारा कॉपर है वो हमें मेटेलिक मिनरल्स में मिलता है, जिसको कि हम काल्कोपायराइट कहते हैं, कॉपर पायराइट कहते हैं। It is a good conductor, ये गुड कंडक्टर ऑफ हीट है एंड इलेक्ट्रिसिटी ऑल्सो, ठीक है। इससे हमारा जो है वो अच्छी खासा हीट बनता है और इलेक्ट्रिसिटी भी। And is also so flexible, ये फ्लेक्सिबल भी होता है। That it can be rolled, इसको इजीली आप रोल कर सकते हो। इनटू फ्लैट शीट, आप उसको रोल करके फ्लैट शीट बना सकते हो, वायर बना सकते हो, अदर शेप में उसको डाल सकते हो। Therefore it is use to make, इसीलिए इसका यूज़ किया जाता है इलेक्ट्रिकल केबल्स बनाने के लिए, केबल वगैरह, वायर्स बनाने के लिए, एंड स्विचेज ऑल्सो, स्विच भी बनाने के लिए। Copper is also used in making a coins, utensil and pipe. Copper आप देखोगे जब आप वायर वगैरह देखो अपने घरों में, जो आपका वायर आता है या स्विच वगैरह में देखो, तो कभी आप स्विच अगर ख़राब हो जाता है, आप उसको देखो तो उसके पीछे कुछ वायर लगे होते हैं जो सिल्वर कलर के होते हैं, तो वो कॉपर का ही बना हुआ होता है। तो जो हमारा इस चीज़ का यूज़ किया जाता है ज़्यादातर जो फ्लैट शीट बनाने के लिए, वायर्स वगैरह बनाने के लिए या किसी और शेप को बनाने के लिए। साथ ही साथ इसका यूज़ इलेक्ट्रिकल केबल्स में यूज़ किया जाता है, वायर्स में और स्विचेस, स्विचेस बनाने में भी इसका यूज़ किया जाता है। बर्तन देखोगे आप, कॉपर का बर्तन भी होता है, पाइप भी होते हैं, कॉइन भी होता है, सिक्का भी आप देखोगे कॉपर का होता है। हीट और इलेक्ट्रिसिटी भी इससे बनती है, ठीक है। Iron, iron is obtain from iron ore. Iron हमें कहाँ से मिलता है? आयरन ओर से मिलता है, such as limonite, hematite, magnetite. Iron is mainly used, ये जो लिमोनाइट, लिमोनाइट, हेमाटाइट और मैग्नेटाइट, ये सब जो है आयरन ओर्स हैं। Iron is mainly used, iron को ज़्यादातर किस लिए यूज़ किया जाता है? टू मैन्युफैक्चर स्टील, स्टील बनाने के लिए। इन ऑलमोस्ट ऑल इंडस्ट्री, जो सारे उद्योग होते हैं, फॉर मैन्युफैक्चरिंग शिप्स, जो ships, airplane, car, cycle, trucks और वैन्स बनाते हैं, ये सारे इंडस्ट्री जो होते हैं उन वहाँ पे हमारे आयरन का यूज़ होता है। जहाँ स्टील बनता है वहाँ पर भी। इन द कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री, जो हमारी कंस्ट्रक्शन से जुड़ी हुई जितनी उद्योग होते हैं, इंडस्ट्री होते हैं, जो बिल्डिंग सपो-, जो बिल्डिंग को सपोर्ट देने के लिए, स्ट्रक्चर देने के लिए आयरन का यूज़ करती हैं। In the manufacture of computer, computer को बनाने के लिए, ऑफिस की स्टेशनरी बनाने के लिए लाइक स्टेपल्स और नेल्स और पेपर क्लिप्स, ये सब बनाने के लिए भी जो है हमारा आयरन का यूज़ किया जाता है। Manganese is a key component in the production. Manganese क्या है? एक की कंपोनेंट है हमारे प्रोडक्शन का ऑफ आयरन एंड स्टील। जहाँ पे आयरन और स्टील का प्रोडक्शन होता है उसका मैग्नीज जो है वो सबसे की कंपोनेंट है, मीन्स चाबी है एक तरह से समझ लीजिए, बिना चाबी के कोई ताला खुलता है नहीं ना, तो उसी तरीके से मैग्नीज की ज़रूरत पड़ती है जब हम आयरन और स्टील की प्रोडक्शन करते हैं।
नेक्स्ट है गोल्ड एंड सिल्वर। हमारा सोना और चांदी आपने सुना होगा, आर रेयर मेटल। ये क्या है, एक रेयर मेटल्स हैं जो आपको हर जगह नहीं मिलेंगे, रेयर है ये। Use to make a jewellery, medallions and coin. इसको सिक्का बनाने के लिए, ज्वेलरी बनाने के लिए, मेडलियन बनाने के लिए यूज़ किया जाता है। Also use in density and medicine. इसको डेंसिटी और मेडिसिन में भी यूज़ किया जाता है, दवा वगैरह में। Certain minerals are called gemstones and are, कुछ ऐसे मिनरल्स होते हैं जिनको जेम स्टोन्स भी कहा जाता है। Hard and come in various colours. ये जो है जेम स्टोन होते हैं ये काफ़ी कड़े होते हैं, कठोर होते हैं और कई सारे कलर में मिलते हैं। Use to make a jewellery, इनको भी ज्वेलरी बनाने के लिए किया जाता है। जैसे आप नगीना देख लो, आ, मोती देख लो, या कोई ऐसा आ, हरे कलर का एक पन्ना आता है, तो ये सब जो है हमारे जेम स्टोन्स हैं, ठीक है। Some gem stones like diamond, sapphires, emeralds, rubies, ये सब आपने नाम सुना होगा। डायमंड, सल्फायर्स, एमराल्ड्स, रूबीज, ये सब क्या है, रेयर होते हैं एंड वेरी एक्सपेंसिव, काफ़ी महंगे होते हैं and are known as precious stones. इनको हम क्या मानते हैं, प्रीसियस, ठीक है, काफ़ी ज़्यादा महंगा होता है ये, इसलिए इसको हम प्रीसियस स्टोन्स के नाम से जानते हैं। सम जेम स्टोन्स लाइक, कुछ ऐसे जेम स्टोन्स होते हैं जैसे turquoise, garnet, amethyst, aquamarine, topaz, moonstone, peridot, opal are not as a rare. ये सब रेयर नहीं होते हैं and also known as a semi precious stone. इन सबको हम सेमी प्रीसियस स्टोन के नाम से जानते हैं, ठीक है। Gem stones are cut and polish first. जो भी हमारे जेम स्टोन्स होते हैं, ठीक है, वो सब क्या होते हैं, नगीने वाले जो पत्थर्स होते हैं वो सब क्या होते हैं, पहले कट होते हैं, देन उसको पॉलिश किया जाता है सबसे पहले, and then set into a precious metal. Then उसको क्या किया जाता है, एक प्रीशियस, ठीक है, एक प्रीशियस मेटल्स के अंदर फिट कर दिया जाता है, सेट किया जाता है, जैसे कि गोल्ड हो गया, सिल्वर हो गया, प्लेटिनम हो गया, ताकि उसको आर्टिस्टिक ज्वेलरी बनाया जा सके। जैसे आप पिंक कलर का नगीना, हरा कलर का पन्ना देख लो, उसको सोने में लोग जड़वा के पहनते हैं ना, तो वो सब क्या है, ये सब आर्टिस्टिक ज्वेलरी बनाने के लिए जेम स्टोन को पहले कट किया जाता है, पॉलिश किया जाता है, फिर उसको किसी भी प्रीशियस मेटल के अंदर, गोल्ड, सिल्वर, प्लेटिनम जो भी होगा उसके अंदर आप डलवा देते हो, तो वो आर्टिस्टिक एक ज्वेलरी बन जाता है। Diamond is the hardest mineral. Diamond क्या है, एक सबसे कठोर मिनरल है, खनिज है, जो कि फाउंड होता है कहाँ पे, हमारे अर्थ पर। And is use for making cutting, इसको यूज़ किया जाता है ताकि वो कटलिंग कर सके टूल को, फॉर कटिंग अदर जेमस्टोन, जैसे कि कुछ और अदर जेमस्टोन्स हैं उनको भी कट करने के लिए। Mineral are also essential for all living beings. Mineral जो है, खनिज जो है वो और और भी जो हमारे लिविंग बीइंग्स हैं, ठीक है, उनके लिए भी काफ़ी महत्वपूर्ण होता है, एसेंशियल होता है। Iron is present in every living cells, जो आयरन होता है वो हर एक एवरी लिविंग सेल्स के अंदर प्रेजेंट होता है। And is essential for the, ये ज़रूरी भी होता है हमारे प्रोडक्शन ऑफ हीमोग्लोबिन। आपके शरीर के अंदर भी आयरन जो होता है वो प्रेजेंट होता है और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि ये हमारे हीमोग्लोबिन का प्रोडक्शन करता है, बनाता है, which is primary component of red blood cell, जो कि हमारे आरबीसी रेड ब्लड सेल का सबसे इम्पॉर्टेंट प्राइमरी पहला जो कंपोनेंट है, ठीक है, संरचना मतलब आरबीसी को बनाने का सबसे महत्वपूर्ण चीज़ क्या है हमारा आयरन है, जिसकी वजह से हीमोग्लोबिन बनता है, जिसको हम रेड ब्लड सेल्स भी जानते हैं। अदर मिनरल्स लाइक जिंक, मतलब जो और अदर खनिजें हैं हमारी वो क्या है, जैसे zinc, manganese, coppers and fluoride are also required in very small amount in our diet. ये सब भी जो है हमारे डाइट के अंदर आ, कुछ थोड़े अमाउंट में ज़रूरत पड़ती है। जैसे लोग कहते हैं ना फाइबर खाइए, आयरन खाइए, कैल्शियम खाइए, आपके बॉडी में भी इन सब चीज़ों की कई कोई कम मात्रा में ज़रूरत होती है, कोई ज़्यादा मात्रा में ज़रूरत होती है। अब जो फाइबर ज़्यादा ये खाता है उसके लिए, उसके स्टमच के लिए अच्छा होता है, ठीक है। तो continue our geography, don't move to a science. तो next topic is conservation of mineral. जैसे कि अब हमने मिनरल क्या होता है, कितने टाइप का होता है, कि, किस तरह से एक्सट्रैक्ट होता है, यूज़ क्या है उसका, देन उसके बाद हम उसको अब पढ़ेंगे कि कैसे हम उस मिनरल को कंजर्व कर सकते हैं, कैसे उसको बचा के रख सकते हैं, कैसे हम उसको आम, उसकी सुरक्षा कर सकते हैं। Minerals are non renewable resources, ये हमारा नॉन रिन्यूएबल रिसोर्सेज है, ये तुरंत इसकी कोई भरपाई नहीं हो सकती, इसको कई सौ साल लगते हैं बनने में लिए, इसलिए इसको नॉन रिन्यूएबल रिसोर्सेज माना जाता है। And therefore it is very important, क्योंकि ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है to control their use and conserve them. ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि हम उसको कंट्रोल करें, उसके यूज़ को, और उसको सुरक्षित रखें, कंजर्व करें, बचाएं उसको, ठीक है। इसलिए जो है ये नॉन रिन्यूएबल रिसोर्सेज कहलाता है। The way of conserving minerals are, conserve करने, बचाने का, खनिजों को बचाने का, कंजर्व करके सुरक्षा करने का कई सारे ऐसे तरीके हैं। Reduce the amount of waste, waste का जो अमाउंट होता है मिनरल निकालते वक्त कई मात्रा में जो है वो मिनरल्स वेस्ट हो जाते हैं, तो उसको रिड्यूस करना, रिसाइकल करना and reuse the metals, metals वगैरह जो हैं हमारे उनको दोबारा से रीयूज़ करना, ठीक है। ये डायग्राम में देखिए मिनरल रिसोर्स डेवलपमेंट साइकिल्स कैसे हैं।
मिनरल्स रिसोर्सेज जो है हमारे क्या है, लैंड पे अवेलेबल हैं। Exploration eight to ten plus year, इसको एक्सप्लोर एक्सप्लोर कर सकते हो आप आठ से लगभग दस साल तक, ठीक है। फिर उसके बाद ये environment environment assessment and approval ongoing stakeholder consult consultations. Then उसके बाद इसको कंस्ट्रक्शन किया जाता है एक से तीन साल तक, ठीक है। सबसे पहले ये क्या होता है, इन्वायरमेंट में असेंबल किया जाता है, ठीक है, approximately ongoing stakeholder consultants वगैरह के साथ। उसके बाद इसको कंस्ट्रक्ट किया जाता है एक से तीन साल तक के अंदर। फिर ऑपरेशन होता है दस से तीस साल। देन उसका क्लोज़र होता है एक से दो साल। देन उसको आप रिक्लेम कर सकते हो एक से चार साल, मॉनिटरिंग फाइव ईयर्स और टू इन्फिनिटी। तो इस तरीके से हमारा मिनरल रिसोर्स का क्या है, डेवलपमेंट साइकिल है। Then next topic is our power resources. तो मिनरल मीन्स आप मिनरल्स वगैरह आपको समझ में आ गए होंगे। तो मिनरल से रिलेटेड अगर आपको कोई इशू हो, कोई भी क्वेरीज हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। And thank you so much. Next video के अंदर हम अपना पावर रिसोर्सेज कवर करेंगे।